आई जंप एक फील्ड इवेंट है जिसमें प्रतिसपर्दियों को एक निर्धारित उचाई को पार करना होता है याने की होरिजॉंटल बार को कूद के पार करना होता है हर निर्धारित उचाई को पार करने के लिए तीन मौके परदान किये जाते हैं इस तरह से हर उंचाई पर सफल खिलाडी का अगली निर्धारित उंचाई के लिए चैन किया जाता है और इस तरह अंतिम निर्धारित उंचाई को पार करने वाले खिलाडी को विजेता घोशित किया जाता है requirements इसमें दो पोल पर एक बार होता है जिसे खिलाडी को जम्प करके पार करना होता है इसमें खिलाडी एक पिट पर लैंड करता है जो फोम का होता है और खिलाडी को चोट से बचाने में सहायक होता है इस खेल में खिलाडी अपने को जमीन से उपर एक उचे लक्ष को बिना हाथ लगाए पार करने की कोशिश करता है लक्ष से जितना उपर जम्प उतना जीतने का मौका हर खिलाडी को हर हाइट को पार करने के तीन चांसेज मिलते हैं हर सही जम्प के बाद खिलाडी टार्गेट को 5 सेंटेमेटर बढ़ा सकता है अगर जम्प करते हुए खिलाडी के शरीर का कोई यंग बार से टच हो जाए परन्तु बार जमीन पर ना गिरे तो ये सही जम्प मानी जाती है और अगर गिर जाए तो गलत जम्प हो जाता है अगर दो से अधिक खिलाडियों बे हाईट को लेकर टाय हो जाता है तो कम फाउल करने वाला खिलाडी जीच जाता है पोल वॉल्ट बांसकूद पोल वॉल्टिंग एक फील्ड इवेंट है जिसमें खिलाडी एक लंबे लचीले पोल का उपयोग करते हुए एक मापित उँचाई को पार करने की कोशिश करता है इस्तेमाल में आने वाला पोल फाइबर का होता है जो खिलाडी के वेट के अनुसार तयाद किया जाता है खिलाडी को सही पोल ही इस्तवाल करना चाहिए पोल वॉल्ट में कम से कम यानि की मिनिमम उचाई खिलाडियों की शमता अनुसार निर्धारित की जाती है लाइंडिंग पिट फोन का होता है और इसकी चोडाई छे बाई छे मीटर्स की होती है इस खेल में सेफटी का खास ध्यान रखना चाहिए बिना कोच और सही एक्विप्मेंट के प्राक्टिस नहीं करनी चाहिए रूल्स ये एक रोमांचिक और खतरनाक इवेंट है इसमें खिलाडी एक पोल यानि एक लंबे टंडे के साथ अपने आपको दिये गए लक्षे के उपर से दूसरी तरफ फैंकता है खिलाडी पोल के साथ भाग कर अपने को पोल के सहारे उपर उठाता है और हाइट पर लगे बार यानि बाधा के दूसरी तरफ जाने की कोशिश करता है सबसे जादा उचाई के साथ सफलता पूरवक पूदने वाला खिलाडी विज़ाई होता है